देखो वैसे तो जितने भी कॉम्पी प्लेयर होते हैं ना, बहुत सारी ट्रेनिंग ड्रिल होती है, वो तो मतलब पूरे दिन ट्रेनिंग करते ही रहते हैं। मतलब उनको चाहिए कि परफेक्शन हर चीज में, मतलब कोई ऐसी चीज ना हो जिसमें कि उनका अट्ठानवे परसेंट हो, उनको दो परसेंट भी चाहिए वो, ठीक है, मतलब हंड्रेड परसेंट हर चीज में होना चाहिए, ठीक है। लेकिन आज मैं आपको थोड़ा सा एडवांस लेवल ड्रिल्स बताता हूँ। वैसे तो मैंने मतलब बेसिक पे तो वीडियोस बना रखी है, बेसिक ड्रिल थी, ठीक है, बट आज थोड़ा सा इतना एडवांस बताऊंगा कि आपके जो हाथ है ना, जितनी देर आप गेम खेलोगे उतनी देर आपके हाथ पंप रहने वाले, ठीक है। बाकी थोड़ा नॉर्मल भाषा में बोलूं, पंप से हटके, मतलब आप थोड़ा सा अग्रेसिव खेलोगे। वैसे देखो एक डार्क रियलिटी ये है कि जो बंदे नॉर्मल खेलते हैं ना एक या दो घंटे, देखो दो घंटे खेलते हैं ना लोग वैसे विदाउट ड्रिल, तब जाके उनके हाथ पंप होते हैं, ठीक है। अगर आप क्लासिक मैच एक दो घंटे से खेल रहे हो तब जाके आपके हाथों में थोड़ी गर्माहट आने लगती है और आप पंप होने लगते हो कि मतलब मैं पेल दूंगा सामने वाले बंदे को, ठीक है, इतना पंप आप हो जाते हो, ठीक है। बट जैसा कि मैंने बोला नॉर्मल बंदे तो दो ढाई घंटे खेलते हैं, अगर वो ड्रिल करने लग गए भाई पंप करने के लिए तो भाई लिटरली दो ढाई घंटे तो उनके ऐसे निकल जाएंगे, खेलेंगे कब, ठीक है। तो इसीलिए मैं ये वाली वीडियो बना रहा हूं सिर्फ आपको मैच स्टार्ट करने से पहले, जो आप क्लासिक खेलते हो, टी डी एम खेलते हो, दस से पंद्रह मिनट ये वाली ड्रिल करनी है और भाई फुल मैच मतलब जितने दो ढाई तीन घंटे खेलोगे ना आपके हाथ पंप रहने वाले और जो आपकी ग्रिप बैठेगी ना वो नेक्स्ट लेवल रहेगी, ठीक है। सबसे पहले मैं आप लोगों की ग्रिप थोड़ी तगड़ी कर देता हूं, क्योंकि फोन को पकड़ना कैसे, कितना टाइट होल्ड करना है वो आपको समझ में नहीं आता, ठीक है। लेकिन वो आपकी सेंसिटिविटी पे निर्भर करता है। देखो मतलब सिंपल है, आपको करना क्या है, ये वाले जो बोट्स है ना यहाँ पे आना है पीछे की तरफ और इनके अलग अलग एंगल पे, मतलब तीनों बोट्स पे फायर करना है, ठीक है। और आपको फास्ट करना है, और अगर आप जायरो खेलते हो तो जायरो से करना है, और अगर आप नॉन जायरो खेलते हो तो आपको अंगूठे से करना है, ठीक है। जब आप क्रोशियर को एक बोट से दूसरे बोट पे बिल्कुल फास्ट जायरो से करोगे ना और नॉन जायरो तो अंगूठे से करोगे, तो सिंपल आपका होगा क्या, जो आपकी ग्रिप है ना हाथों की वो बहुत ही ज्यादा टाइट हो जाएगी, अपने फोन को बहुत ज्यादा टाइट होल्ड कर लोगे, ठीक है। तो अब उसको ग्रिप को ना आपको छोड़ना नहीं है, अगर आप छोड़ दोगे तो सिंपल कुछ नहीं है, वो जीरो हो गया, ठीक है। तो छोड़ना मत उस ग्रिप को और बिल्कुल टाइट होल्ड करो। और जरूरी नहीं है कि आप इन वाले बोट्स के पीछे खड़े होकर ये वाली चीज करो, आप आगे खड़े होकर भी कर सकते हो, बिल्कुल फास्ट करना। अभी सेकंड चलते ये वाली चीज करने के बाद है ना, और एक जो सबसे मेजर चीज थी मैं आपको बताना भूल गया कि फुल वीडियो में आपको बैरल यूज करना है। अबे वीडियो नहीं मतलब ट्रेनिंग ड्रिल जो भी आप करो, कोई भी ड्रिल करो, ठीक है, लिटरली आपको बैरल यूज करना है, ठीक है। बैरल क्यों यूज करना है सबको पता है कि इसमें बहुत ही ज्यादा रिकॉइल होता है, और जब आप एक नॉन रिकॉइल वाली जब एम फोर गन पकड़ोगे ना तो बहुत ही ज्यादा स्मूथ आपका हिप फायर निकलेगा। जो आपने ट्रेनिंग ड्रिल्स की है ना उसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा अगर आप बैरल यूज करोगे, वो भी विदाउट अटैचमेंट। आपको एनी गन, कोई भी गन यूज कर रहे हो विदाउट अटैचमेंट यूज करो। बाकी मैं प्रेफर करूंगा कि आपको बैरल ही यूज करनी है जैसे मैं कर रहा हूं, ठीक है। अभी आपको सिंपल करना क्या है, इस बोट्स वाले एरिया में आ जाना है और यहां पे जो ये ड्रिल करोगे ना आप, यहां का जो रिजल्ट रहेगा ना इसके बाद जस्ट टी डी एम खेल लेना, बंदे मतलब कुत्ते की मौत मरने वाले हैं, ठीक है। मैं खुद भाई एक्सपीरियंस किया हूं ये चीज, ठीक है। आपको क्या करना है, लेवल थ्री पे डिफिकल्टी करनी है और भाई फिर आपको स्टार्ट कर देना, ठीक है। तो शुरुआत का जो पहला राउंड रहेगा ना उसमें आपको क्या करना है, आपको ए डी एस फाइट लेनी है, आपको मतलब ए डी एस से बोट्स को मारना है। और पता है तुम लोगों को सिर्फ यहाँ पे हेड पे ही लगता है, सबको पता है क्योंकि बहुत सारे बंदे प्रैक्टिस करते होंगे, तो आपको यहाँ पे प्रैक्टिस करना है और सिर्फ आपको हेड पे ही एम करना है कुछ ऐसे। और जब आप एक राउंड ए डी एस पे खत्म कर दो तो उसके बाद आपको हिप फायर पे आ जाना, ठीक है। जैसा आपको देना है स्क्रीन शेक के साथ देना है, जैसा आप देना चाहते हो वैसे दो, कुछ ऐसे।
अब आप लोगों ने बहुत सारी जगह पे देखा होगा कि बंदे गाड़ियों से मतलब ऐसे उतारते हैं चुटकियों के हिसाब से, लेकिन आपसे नहीं उतरते हैं। तो सिंपल आपको करना क्या है, बैरल लेके यहाँ पे इस वाले अपार्टमेंट के पास आना जहाँ पे बोट्स होते हैं, और भाई यहाँ पे बैरल के अंदर फोर एक्स लगाना है, कोई सिक्स एक्स नहीं, कोई थ्री एक्स नहीं, ठीक है। सिंपल आपको फोर एक्स लगाना है बैरल के अंदर और विदाउट अटैचमेंट, ठीक है। और आपको स्प्रे देना है, और बिल्कुल जो ये सामने की तरफ आपको ब्रिज दिख रहा ना, यहाँ पे आपको स्प्रे देना है, सामने की तरफ टारगेट है उसके ऊपर स्प्रे देना है। और सिंपल जो यहाँ पे है ना आपको मतलब गाड़ियों पर स्प्रे देते हो ना, वैसे आपको स्प्रे देना है, अपने स्कोप को आगे की तरफ करना है। और लिटरली जो ये पहाड़ है ना, इस पहाड़ की जो आउटलाइन है, ठीक है, इस आउटलाइन पे आपको यहां पे कुछ ऐसे स्प्रे देना है। देखो मैं आपको देके दिखाऊंगा। पहले आपका अगर सेंसिटिविटी आपके हाथों में सेट नहीं है तो सेट कर लो ऐसे, मतलब बिल्कुल विदाउट फायर किए, और फिर फायर करना स्टार्ट कर दो। बिल्कुल आपको करना क्या है, जो इस पहाड़ का आउटलाइन है ना, उस आउटलाइन के बाहर बाहर की साइड आपको बिल्कुल ईजी स्प्रे देना है। कुछ इस प्रकार मैं आपको देके दिखाता हूं। अब आप लोग सोच रहे हो भाई बंदे को मैं ऐसे चुटकियों के हिसाब से उतार दूंगा, बट ऐसा कुछ नहीं है। आप हलवा समझ रहे हो, हलवा है नहीं, ठीक है, बहुत ज्यादा हार्ड चीज है। बट आपको सिंपल एक चीज और करनी है कि जैसे अगर आपको बंदे को उतारना है, आपको जैसे ही गाड़ी दिखती है तो जो आपका स्कोप खुलता है ना, वो सीधा गाड़ी के ऊपर या फिर बंदे के ऊपर खुलना चाहिए, विंडो पे खुलना चाहिए, तभी आप बंदे को उतार सकते हो। क्योंकि जो आपके मैग में जैसे तीस एमओ है और तीस एमओ से जो आप पहला फायर करते हो और पहली एमओ निकलती है, अगर पहली गोली बंदे को टच हो गई गाड़ी में जो बंदा बैठा है तो वो पूरी स्कोर उतर जाएगी, ठीक है। ये मतलब एम असिस्ट यूज करने का सही तरीका है। अगर आपकी पहली गोली बंदे को टच होती है, आपका एम असिस्ट वर्क करता है, ठीक है। तो आपको करना कुछ नहीं, सिंपल इसी छत पे आना है और ऐसे मतलब टहलते हुए ना अचानक से इन वाले बोर्ड्स पे स्कोप ओपन करना है और दो तीन एमओ फायर करनी है, ठीक है। और उसमें से आपकी कुछ गोलियां लगनी भी चाहिए, देखो ऐसे। अब सिंपल अपने ग्रिप को उतना ही टाइट पकड़ते हुए यहां पे आना है और ये ग्रेनेड वाला होता है ना, इसको स्टार्ट कर देना है। उसके बाद ऊपर से कट वाले बटन पे टैप करके कट कर देना, इससे सबको पता है कि ग्लिच हो जाता है और ये टारगेट है ना नीचे नहीं गिरते जब आप इनको मारते हो तो, ठीक है। तो ये वाला टारगेट आपको यहाँ पे मिलेगा और ये वाले टारगेट की जो स्पीड है ना बिल्कुल आपके जिगल जितनी है और ये बहुत ही फास्ट चलता है। तो सिंपल आपको शुरुआत में क्या करना है, इस वाले टारगेट के बिल्कुल साथ में जिगल देना है, ठीक है। अगर ये टारगेट लेफ्ट जा रहा है आपको लेफ्ट जाना है, अगर ये राइट जा रहा है तो आपको राइट जाना है। जैसे कि मैं जा रहा हूँ, देखो जिस साइड जा रहा है ना मैं उसी साइड जा रहा हूँ। अगर ये लेफ्ट जाएगा तो मैं लेफ्ट जाऊंगा और अगर ये राइट जाएगा तो मैं राइट जाऊंगा, ठीक है। देखो बिल्कुल इस साइड गया तो मैं उस साइड गया, ठीक है। उसके बाद आपको मतलब दो तीन मैग इस पे खाली करने के बाद सिंपल आपको दूसरे दोबारा से मैग रिलोड करना है और इसके विपरीत साइड जाना स्टार्ट कर देना है, कुछ ऐसे। अब आपको वहां पे अलग अलग जिगल से प्रैक्टिस करना है और ध्यान रहे कि आपके हाथ में बैरल होना चाहिए और वो भी विदाउट अटैचमेंट। उसके बाद जो आपका हिप फायर है वो बहुत ही तगड़ा हो जाएगा। उसके बाद आपको एंड में आना और यहाँ पे पीक देके जो सामने की तरफ आपको चार पांच पेड़ दिख रहे हैं ना, इन पे अलग अलग प्रकार से फास्टली आपको एम करना है, मूव करना है एक पेड़ से दूसरे पेड़ पे और बहुत ज्यादा फास्ट आपको करना है और जायरो का यूज करना है, ठीक है। और आपका जो स्कोपिंग खुल रहा है ना वो बिल्कुल एक्यूरेट पेड़ के ऊपर नीचे की तरफ साइड में खुलना चाहिए, ताकि जो बंदा है वो सामने पीक करके बैठा है और अब जैसे ही आप स्कोप ओपन करते हो और भाई बिल्कुल एक सेकंड के अंदर आप उसको मार के अंदर की तरफ आ जाते हो, ठीक है।
ये वाली प्रैक्टिस करनी है। और भाई लिटरली जब आप ये सब कुछ कर लोगे ना तो आपके हाथों में बहुत ही ज्यादा पंप आ जाएगा। और अभी है ना आपको क्या करता हूँ, बहुत सारे क्लचेज दिखाता हूँ जो कि मैंने जस्ट ये ड्रिल करने के बाद की थे। तो यार क्लचेज देख के जाना और उनमें मैं गेम सेंस के बारे में साथ में बताता रहूंगा कि यहाँ पे कौन सी गेम सेंस मैंने यूज की है, ठीक है। बाकी अगर आप यहाँ तक वीडियो को देख रहे हो तो यार सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन भी यूज कर लेना, क्योंकि ऐसे ही वीडियो हम लेकर आते रहते हैं। तो चलते हैं फटाफट गेम प्ले के अंदर। अब यहाँ पे सबसे पहले ना मेरे को सामने की तरफ एक स्क्वाड होती है, तो मेरे पास मोली होती है, तो मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, ये वाला जो एंगल है ना यहाँ से ब्लॉक कर देता हूँ कि वो आगे की तरफ ना आ पाए, ठीक है। और फिर मैं ग्रेनेड की पिंग खींचता हूँ और यहाँ पे जैसे ही मैं ग्रेनेड करता हूँ ना तब भी बंदे देखना, अब कुछ भी कहो भाई इन बंदों ने गलती तो की है, मतलब इनको ये नॉलेज नहीं है कि भाई अगर बंदा ग्रेनेड कर सकता है तो एंगल लेके मार भी तो सकता है। तो दोबारा से तुम्हारा भाई यहाँ पे ग्रेनेड करता है और फिर देखो अब मैं जैसे ही नीचे जंप किया एक बंदा नोक हो जाता है, वैसे ग्रेनेड से फिनिश भी होते हैं। और यहाँ पे एक और बंदा होता है, तो मैंने सोचा भाई यहाँ से तो बात नहीं बनेगी, अंदर जाके सीधा इस वाले बंदे को मार देता हूँ। अब इस वाले बंदे को मैं जैसे ही नोक एंड फिनिश करता हूं तो फटाफट से मेरे को वहीं पे कॉन्सेंट्रेट करना था जहां पे मैंने तीन बंदे नोक कर रखे थे। अब मैं यहां पे आता हूं, जस्ट मैं यहाँ पे ग्रेनेड करने वाला था, लेकिन देखो बंदा अब जस्ट नीचे से फुटस्टेप आते हैं मेरे को। अब आप लोगों ने बंदों की किस्मत तो बहुत ज्यादा खराब देखी होगी, लेकिन इसका जो तीसरा बंदा था ना उसकी कुछ ज्यादा ही खराब थी। देखो अब एक्चुअल में इस बंदे को मैं मार नहीं रहा था, बट मैं तो फिनिश कर रहा था, और भाई वो आगे आ जाता है दोबारा से प्री फायर में, और सबसे बड़ी मिस्टेक प्री फायर में आके ये कर देता है। अब देखो दोबारा मैं यहाँ पे आता हूँ भाई, और यहाँ पे आने के बाद है ना सीधा मैं अंदर जाता हूँ, और यहाँ पे लिटरली जो तुम्हारा भाई बैक टू बैक दो स्क्वाड वाइप करेगा ना, यू एम पी मिलती है। अब वो बंदे तो नीचे कूद जाते हैं, लेकिन जस्ट है ना मैं वेट कर रहा था क्योंकि ऊपर बहुत सारे बंदे थे। अब वो बंदे फाइट लेके आएंगे तो नीचे ही, तो मैं होल्ड करने लग जाता हूँ, और वो बंदे जब आते हैं ना तो कुछ गलत ही सीन करता हूँ उनके साथ। देखना अब ये बंदे अपने ही अलग नशे में लूट रहे थे। अब हो सकता है ये तीसरे वाला बंदा मेरे को लपेट लेता, बट भाई की रिलोड आ जाती है। और अभी देखना तुम्हारा भाई यहाँ पे एक स्ट्रेटेजी यूज करता है, सामने की तरफ बंदा रिवाइव हो रहा था जो मैंने नॉक किया था, मैं तलवार लेके जाता हूँ। अब इस वाले बंदे को मैंने नॉक किया, दोबारा से जब मारने जाता हूं तो, तो तीसरा बंदा ना ऊपर से कहीं से पीछे से यू एम पी से मर जाता है, तो उसका खाता खत्म होता है। और यहां पे देखना मैं फिर से एक और स्कोर आ जाती है, और अभी बचा था इनका लास्ट तीसरा बंदा, और इसको भी नॉक कर देता हूं। अभी देखना यहाँ पे ना मेरे को साइड वाले वेयर हाउस से मतलब बहुत ज्यादा फाइट के गन साउंड्स आ रहे थे, और ये बंदा देखो भाई मेरे को बोल रहा है कि फिनिश कर दे, बट मैं इसको नहीं करता हूं क्योंकि रिस्पॉन का टाइम खत्म होने वाला था। और मैं सामने की तरफ ग्रेनेड करता हूं, और देखना यहाँ पे अब जब भी ग्रेनेड किए जाते हैं तो वो हमेशा फुटस्टेप को फील करके किए जाते हैं, तो मुझे पता था ये वाला बंदा ना आगे की तरफ आएगा ताकि फिनिश ना हो जाए, और वही गलती कर देता है। मतलब मैं वही पे फेंकता हूं जहां पे आता है। और अभी देखना भाई इसका जो दूसरा बंदा था ना वो भी इसी के अंदर था और उसके साथ तो कुछ गलती हो गया, उसके पास शॉटगन थी देखना, बट फिर भी ये नहीं मार पाएगा मेरे को। अब तुम्हारा भाई इसको भी इजी तरीके से पेल देता है और उसको पेलने के बाद है ना मैं फटाफट आ जाता हूं मैं यहाँ पे दूसरे मैच में, ठीक है। और अब देखो यहाँ पे एक बंदा आता है, अब वो वाली ड्रिल करने के बाद है ना आपका हिप फायर कुछ ऐसा ही तगड़ा हो जाएगा और दूसरे बंदे को हिप फायर में लेता हूं। अब इसको लगा भाई मैं मतलब थोड़ा सा नर्वस हो गया हूं, बट ऐसा कुछ नहीं था, मैं थोड़ा वेट ही कर रहा था कब एंगल में आएगा। और अभी बारी आती है भाई लास्ट एंड फाइनल क्लच की, जो कि मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद है। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं स्कोर की ओपनिंग निकालता हूँ। ये कर दिया तुम्हारे भाई ने बंदा नॉक। और अभी देखना यहाँ पे मतलब मैं कैसे हेड टू हेड देता हूँ बंदों को ए के एम से। अब यहाँ पे मेरे को लगा था बट दूसरा बंदा और आ जाता है। अब एक बार के लिए तो मेरे को लगा भाई सब कुछ खत्म है, बट ये बंदा भी मतलब एम सिक्सटीन लेके आया था, ये घबरा जाता है। और यहाँ पे ना सबसे बड़ी मिस्टेक हम लोग क्या करते हैं, वन एच पी होते हैं ना तो सीधा घुस जाते हैं, और ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि मतलब जितना आप मतलब थोड़ा कंफर्टेबल अगर खेलोगे ना, आराम से खेलोगे, उतना ही फायदा है। अभी देखो मैंने फर्स्ट एड लगाई और जो मैंने यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं किया था ना उससे भी ज्यादा बंदे थे। अब जितना हो सके उतना भर भर के प्री फायर देके मैं रिलोड करने के लिए पीछे आता हूँ। और अब देखो, और भाई ये बंदा पीछे मैंने बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं किया था, और अभी ये बंदा मेरे को एंगल देता है और इसको भी इजी प्रकार से मार देता हूँ, ठीक है। मतलब बिल्कुल भी ये वाले बंदे भाई मतलब क्या भाई अंधे हो भाई तुम लोग, सच बता रहा हूँ भाई, थोड़ा तो गेम सेंस यूज कर लेते। अब इनको जैसे ही मैं फिनिश कर रहा था, फिनिश करते ही है ना मैं फटाफट से है ना यासनाए चले जाता हूँ। और यहाँ पे देखना।